किशोर जगत राष्टिये शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत केंद्रिये शैक्षिक प्राध्योगी की संस्थान दोरा प्रस्तु थे धनी कारेक्रमों की शंखला किशोर जगत किशोर जगत में आज का विशे है भूगोल क्या है हमारे चारोर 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 क्या है हमारे चारोर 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 इस कारेक्रम में आप सुनते हैं एक वारता शिर्षक है क्षेत्रिय भूगोल क्रमबध भूगोल के विपरीत क्षेत्री भूगोल का प्रारंभ एक या सभी क्रमबध भूगोलिक प्रक्रियाउं द्वरा भूप्रिष्ट पर छोड़े गए स्थानिक चिन्हों से दिर्मित विभिन आकार वाले प्रदेशों के अध्ययन से होता है प्रदेशों का आधार केवल एक अकेला कारक जैसे उच्चावच, वर्षा, वनस्पते, प्रतिव्यक्ति आय तधा साक्षर्ता आधी हो सकता है इसी प्रकार बहु कारक प्रदेश भी हो सकते हैं जिनकी रचना दो या दो से अधिक कारकों द्वारा हो सकती है प्रशासनिक ख्षेत्र जैसे राज्य, जिला, तहसील या तालुक और गाउं आधी को भी एक प्रदेश के रूप में लिया जा सकता है जबकि सुविधा के अतिरिक्त इनका कोई अन्य आउचित्य नहीं है योजनाओं तथा विकास के उत्तेश से विशिस्ट प्रदेशों का भी निर्मान किया जा सकता है शेत्रिय भूगोल के कुछ मुख्य विशय हैं किसी प्रदेश के प्रासंगेक, भौगोलिक विशिष्टिताओं की पहचान, प्रकृते और मानव के बीच, आपसी संबंधों तथा इसके प्रादेशिक प्रभावों का अध्ययन दिये गए मान दंडों के आधार पर प्रदेशों की सीमाओं का निर्धारण, प्रदेशों के परस्पर संबंधों, उर्ध्वाधर एवं क्षेतिच का पता लगाना, अर्थ व्यवस्था, समाज और राजनीत की ख्षेत्रिय सन्रचना का ज्यान ग्राप्त करना, एवं समस प्रदेशों के लिए ख्षेत्रिय योजना बनाना, प्रदेशिक विशलेशन, प्रदेशिक विकास, तथा प्रदेशिक योजना बनाना, जिसमें क्षेत्र तथा समुदाय योजना शामिल हैं, क्षेत्री अध्ययन चुने हुए क्षेत्रों तथा प्रदेशों का अध्ययन है, जिसके अंतरगर्द उन क्षेत्रों के भवगोलिक व्यक्तित्व तथा संभावित संसाधनों को सामने लाया जाता है, इसमें प्रादेशिक सर्वेक्षन को शामिल करते हैं, उप्यों की गई विधियों एवं कारेक्षेत्र तोनों की दृष्टी से प्रादेशिक विश्लेशन, प्रादेशिक अध्ययन की तुलना में अधिक तक्नीकी है, प्रादेशिक विश्लेशन में आकणों एवं सूचनाओं का विश्लेशन करने के लिए अत्यधिक विकसित सांखिकी एवं कनित की तक्नीकों का प्रयोग किया जाता है, तथा यह किसी क्शेट्र के भावी विकास की संभावनाओं को निर्धारित करने के लिए अंतर प्रादेशिक संबंधों एवं प्रवाहों पर अधिक बल देता है, प्रादेशिक विकास अध्ययन की वह शाखा है जो किसी प्रदेश में विकास की प्रक्रियाओं पर ध्यान केंद्रित करती है और इसके दिए ऐसी नीतियों तथा कारिक्रमों का सुझाव देती है जो उस शेत्र की समस्याओं को हल करने में सहायक हो सकें प्रादेशिक योजना एक तक्नीकी कार्य है जिसमें शहरों तथा ग्रामीन क्षेत्रों के लिए क्षेत्र योजना की सैधान्तिक तथा व्यावहारिक विधियों को अपनाया जाता है सारांश में यह कहा जा सकता है कि भूगोल अध्ययन का ऐसा मिश्रित क्षेत्र है जो अपने विशय सामग्री के स्थान पर अध्ययन विधि तथा दृष्टिकोन के लिए जाना जाता है यह भूपृष्ट की स्थानिक सन्रचनाओं और उनका मानव जीवन तथा उनके रहन सहन पर पढ़ने वाले प्रभावों का अध्ययन करता है इस प्रकार भूगोल की ये उपशाखाएं संपून नहोकर केवल सूचक मात रहें इसकी उतनी ही शाखाएं हो सकती हैं जितनी समस्त भूपृष्ट अत्वा इसके किसी भाग की सन्रचनाओं और उनके वर्तमान और नए उभरते प्रतिरूपों के कारणों और परिणामों के बारे में किसी सार्थक वईज्यानिक निशकर्ष पर पहुँचने के लिए अध्ययन की जाने वाली विशय सामक्री भूगोलिक समस्याओं के अध्ययन की दो विध्यां हैं एक तरीका है किसी एक भूगोलिक कारक जैसे जलवायू को चुनकर उसकी क्रिया विधिका अध्ययन जिससे उनके प्रकार पता लग सकें और भूपृष्ट पर स्थानिक वित्रण के कारणों और परिणामों की परीक्षा की जा सकें इस उदाहरण में बल स्थानी तधा प्रादेशिक कारकों द्वारा संशोधित जलवायू और जलवायविक प्रकार पर है इस प्रकार का अध्ययन क्रमबद भूगोल के अंतरगत आता है इसके विपरीत हम किसी प्रदेश से प्रारंभ कर सकते हैं उदारण के लिए भारत का कोई राज्जे अथ्वा किसी नदी बेसिन को लें और फिर इसकी अध्वीतियता को समझने के लिए इसकी समस्याओं का पता लगाने के लिए तथा उनके समाधान के लिए नीतियां तथा योजनाएं प्रस्तुत करने के लिए इसका अध्ययन विबन पहलूओं से करें इन दोनों ही विधियों में प्रदेश समान रूप से अध्ययन का केंद्र बिंदु है भूपृष्ट के स्थानिक सन्रचना के कारणों और परिणामों का वैज्ञानिक अध्ययन भूगोल का क्रोड है भूतिक भूगोल का महत्व इसमें उन सभी तत्वों को सम्मिलित किया गया है जो प्राकृतिक हैं स्थल मंडल, वायू मंडल, जल मंडल एवं जैव मंडल स्थल मंडल में भू आकृति शामिल है वायू मंडल का संबंध जल वायू से है जल मंडल जल लक्षणों का अध्ययन है और जैव मंडल का संबंध सभी जीवन्त वस्तुओं जैसे पेड़ पौधे, पशुओं, सूख्ष्म जीवों और मनुष्यों के अध्ययन से है मृदा भौतिक भूगोल में अध्ययन किये जाने वाले इन चारों तत्वों या मंडलों का उत्पाद है आध्यनिक भूगोल जिस रूप में यूरोप में उभरा, उसका जुकाओ भौतिक पक्ष की तरफ था यह परंपरा लगभग उन्नीस्वी शताबदी के अंत तक चलती रही उपनिवेशवादी युग में मानव आचरण को निर्धारित करने बाले कारक के रूप में भौतिक पर्यावरण पर अत्यधिक बल दिया जाता रहा लेकिन इसके विरुद्ध भी आवाजें उठती रही विशेशकर फ्रांस और संयुक्त राजवे जहां भौगोलिक प्रतिरूपों को प्रिथ्वी के भौतिक आधार पर कारिरत मानव मस्तिश्क की उपज समझा गया ना कि मानव पर कारिरत प्रकृति की तेन पर्यावरण निर्धारण से हटकर सामाजिक निर्धारण के सिधांत पर बल दिये जाने वाली विचारधारा ने एक संतुलित भूमी का अधा की और भौगोल को एक बार फिर एक विशाल आधार वाला विशे बना दिया भौतिक भूगोल या मानव भूगोल किसी के बिना भूगोल का अस्तित्व ही नहीं है कि शूर जगत इस शंखला में अभियाब सुन रहे थे कारिक्रम मार्ग दर्शन प्रोफेसर राम जन्म शर्मा विशे संपादन आरपी मिश्रा आलेक एम एन कॉल तथा आरके गंजु नर्मान संचालन प्रभुदयाल खट्टर वाचन स्वर संजय कुमार ध्वन्यंकन सतीश लाळे और दीपक पांडे नर्मान सहयोग दावुदयाल चतर प्रोवेदी तथा नर्मान इवं प्रस्तुती वंदना अरि मर्दन